जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो यहाँ से देख लेते हैं कि निम्न में से किस कवि को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है। आंसर अगर आपसे बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है, किसको कहा जाता है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, स्वयंभू। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर सी जिन्होंने बताया है सही आंसर। क्वेश्चन नंबर बयालीस क्या पूछा गया है, तो देखिए अपभ्रंश के प्रथम महाकवि कौन थे। तो अपभ्रंश के प्रथम महाकवि आपसे पूछा है हेमचंद्र, रामचंद्र, स्वयंभू या दत्त। तो क्वेश्चन नंबर बयालीस का राइट आंसर बताइए। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। अपभ्रंश के प्रथम महाकवि पूछा है तो महाकवि में आपके हो जाएंगे कौन, आपका राइट आंसर है स्वयंभू। स्वयंभू आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प number B right answer. Question number तैंतालीस पूछा है यहाँ पर कि स्वयंभू की कृति का नाम है पद्म पुराण, पाहुड़ दोहा, महापुराण या पयुमचरियु। तो क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का आंसर बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। चार विकल्प है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये आपके जो क्वेश्चन है ये पूछे गए ही क्वेश्चन है आपकी पिछली परीक्षा में। तो यहाँ पर आपका बताना है कि स्वयंभू की कृति का नाम बताना है, तो आपका सही आंसर है पयुमचरियु। पयुमचरियु विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका चवालीस क्या पूछा गया है, तो क्वेश्चन नंबर चवालीस ए दिया गया है पयुमचरियु किसकी रचना है। तो वही क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, पयुमचरियु जो रचना है ये किसकी है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है स्वयंभू। विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर है। TGT सॉरी PGT में ये 2011 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर आपका पैंतालीस यहाँ पर क्या पूछा गया है, तो देख लेते हैं कि इनमें से किस ग्रंथ में लिखा है कि अग्नि परीक्षा के बाद सीता जैन धर्म में दीक्षित हो जाती हैं। तो वह ग्रंथ बताना है, कौन सा वह ग्रंथ है, वह ग्रंथ का नाम बताइए। यहाँ पर महापुराण या भविष्यत कहा या परमात्मा प्रकाश पयुमचरियु। तो क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी पयुमचरियु आपका यहाँ पर सही आंसर है। पयुमचरियु आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर डी। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर क्या पूछा है, तो क्वेश्चन नंबर छियालीस पूछा गया है यहाँ पर ए कि इनमें से कौन सा ग्रंथ लौकिक चरित्र काव्य माना जाता है। तो लौकिक चरित्र काव्य माना जाता है वह ग्रंथ बताना है, वह कौन सा ग्रंथ है। तो यहाँ पर जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर छियालीस, और इसका जो सही आंसर है वह क्या है। तो लौकिक चरित्र काव्य माना जाता है तो वह ग्रंथ कौन सा है, तो भविष्यत कहा, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है, भविष्यत का राइट आंसर है, बिल्कुल सही। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सैंतालीस पूछा है, अपभ्रंश का भवभूति किसे माना जाता है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस बताइए, अपभ्रंश का भवभूति शालिभद्र सूरी या कनकामर, पुष्पदंत या धनपाल।
महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, और इसका जो सही आंसर है कि अपभ्रंश का भवभूति कहा जाता है पुष्पदंत को। किसको? पुष्पदंत, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है, पुष्पदंत आपका राइट आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस क्या पूछा गया है, तो अड़तालीसवां क्वेश्चन आपका ये रहा यहाँ पर। देखिए निम्न में निम्नलिखित में से कौन सी रचना पुष्पदंत की नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो नहीं में आपके लिए बताना है, तो बताइए महापुराण, जय कुमार चरियु या जस हर चरियु, पयुम चरियु। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा पुष्पदंत की नहीं है, तो वह रचना कौन सी नहीं है, तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि पयुमचरियु। पयुमचरियु ये जो है पुष्पदंत की रचना नहीं है, बल्कि ये स्वयंभू की रचना है। किसकी है? स्वयंभू की ये रचना है, तो आपका यहाँ पर स्वयंभू होना चाहिए था, तो ये आपका यहाँ पर राइट आंसर है विकल्प नंबर डी। क्वेश्चन नंबर आपका उनचास पूछा गया है, कौन सी रचना स्वयंभू कवि की नहीं है, तो यहाँ पर उनचास का आंसर बताना है, नहीं पूछा है स्वयंभू जी की, बताइए। परियमचर्यु, स्वयंभू छंद और रिठ णेमिचर्यु, महापुराण, ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर उनचास, उनचास का सही आंसर है डी महापुराण। महापुराण आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, महापुराण आपका राइट आंसर पुष्पदंत की रचना है, बिल्कुल सही, महापुराण पुष्पदंत की रचना है, ये स्वयंभू की रचना नहीं है। क्वेश्चन नंबर आपका पचास क्या पूछा है, खड़ी बोली में सबसे पहले काव्य सृजन करने वाले कवि कौन हैं? खड़ी बोली में सबसे पहले काव्य सृजन करने वाले कवि हैं अमीर खुसरो, तुलसीदास, सूरदास, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर पचास का आंसर आपके लिए बताना है, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर पचास का वह क्या होगा राइट आंसर बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विकल्प नंबर एक अमीर खुसरो। अमीर खुसरो आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन क्या पूछा गया है, तो यहाँ पर देख लेते हैं कि खड़ी बोली हिंदी में सर्वप्रथम रचना करने वाले कवि का नाम बताइए। तो खड़ी बोली हिंदी में सर्वप्रथम रचना करने वाले कवि का नाम बताना है, तो क्वेश्चन नंबर इक्यावन का आपका जो सही आंसर होगा वह क्या होगा, इक्यावन का राइट आंसर यहाँ पर बताना है। जायसी, विद्यापति, अमीर खुसरो या भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इक्यावन का आपका जो सही आंसर है खड़ी बोली हिंदी में सर्वप्रथम रचना करने वाले जो कवि हैं वह कौन है, अमीर खुसरो। अमीर खुसरो यानी कि विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बावन पूछा गया है, क्या पूछा है, मुकरी लिखने का सर्वप्रथम प्रयास किस कवि ने किया था? तो मुकरी लिखने का जो सर्वप्रथम प्रयास किया था, मुकरियां लिखी थी सबसे पहले स्वयंभू ने, अमीर खुसरो, जगनिक या कुंभनदास। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा बावन का क्या होगा राइट आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा, जा चुका क्वेश्चन है और आपका अमीर खुसरो राइट आंसर है। मुकरियां लिखने का जो प्रयास किया था सर्वप्रथम वह अमीर खुसरो जी ने किया था, तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तिरपन क्या पूछा है, तो यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन आपका ये यहाँ पर दिया गया है। अमीर खुसरो की पहेलियाँ तथा मुकरियाँ का जो उद्देश्य वह क्या है, इसका क्या उद्देश्य है? अमीर खुसरो की जो पहेलियाँ हैं या मुकरियाँ हैं, इनका उद्देश्य बताना है। तो आपको यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर तिरपन है, चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं, बताइए कमेंट में आंसर क्वेश्चन नंबर तिरपन का। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर इसका उद्देश्य जो है मनोरंजन के माध्यम से लोक व्यवहार की शिक्षा, ये जो है इनका प्रमुख उद्देश्य, इनकी मुकरियाँ और जो पहेलियाँ हैं इनका ये अमीर खुसरो की हैं। क्वेश्चन नंबर आपका चौवन क्या पूछा गया है, तो निम्न में से कौन शिलांकित कृति है? शिलांकित कृति आपके लिए बताना है, पाहुड़ दोहा है, राहुल बेल है, प्राकृत पिंगलम है, वर्ण रत्नाकर। क्वेश्चन नंबर चौवन का सही आंसर चार विकल्प दिए गए हैं। सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य करते जाएं जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। और यहाँ पर राहुल बेल राइट आंसर है, ये जो शिलांकित कृति है कौन सी है? राहुल बेल, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है, शिलांकित कृति है बिल्कुल। और क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पचपन क्या पूछा गया है, राहुल बेल किस तरह की रचना है ये आपके लिए बताना है। तो गद्य, पद्य, मिश्र, चंपू काव्य, नाटक, शुद्ध काव्य या प्रेमाख्यानक, प्रबंध काव्य। क्वेश्चन नंबर पचपन क्या होगा इसका सही आंसर? पचपन का महत्वपूर्ण क्वेश्चन है पचपन वा, और इसका जो सही आंसर है गद्य, पद्य, मिश्रित, चंपू काव्य आपका यहाँ पर सही आंसर। राहुल बेल जो है किस तरह की रचना है, तो गद्य, पद्य, मिश्रित, चंपू काव्य आपका राइट आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर छप्पन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन व्याकरण ग्रंथ के रूप में प्रतिष्ठित हैं? व्याकरण ग्रंथ के रूप में प्रतिष्ठित हैं तो राहुल बेल, वर्ण रत्नाकर, उक्ति व्यक्ति प्रकरण या कुवलयमाला। क्वेश्चन नंबर छप्पन का सही आंसर बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छप्पन, और इसका जो सही आंसर है छप्पन का वह होगा आपका राइट आंसर विकल्प नंबर आपका बी, यानी कि उक्ति व्यक्ति प्रकरण आपका यहाँ पर सही आंसर है। उक्ति व्यक्ति प्रकरण जो है व्याकरण ग्रंथ के रूप में प्रतिष्ठित है, तो विकल्प नंबर बी राइट आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर संतावन क्या दिया गया है, तो यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर संतावन आपका ये रहा क्वेश्चन नंबर संतावन, उक्ति व्यक्ति ए, ए, हाँ उक्ति व्यक्ति यह ग्रंथ है, महाकाव्य है या आपका छंद है, गद्य काव्य है या व्याकरण है। अब भी पढ़ा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो बताइए क्वेश्चन नंबर संतावन का राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा। चार विकल्प दिए गए हैं और संतावन का आपका सही आंसर है पीजीटी परीक्षा 2015 में ये क्वेश्चन पूछा गया, डी राइट आंसर है आपका यहाँ पर, यानी कि व्याकरण, व्याकरण ग्रंथ है ये आपके लिए याद रखना है। उक्ति व्यक्ति प्रकरण जो है व्याकरण ग्रंथ है। क्वेश्चन नंबर आपका अंठावन पूछा है, निम्न में से कौन सी रचना व्याकरण ग्रंथ है, तो बताइए। अब भी पढ़ा वही क्वेश्चन आपका यहाँ पर डबल हो रहा है, तो यहाँ पर सी राइट आंसर होगा, यानी कि उक्ति व्यक्ति प्रकरण। इनमें से कौन सी भाषा आदिकाल की है? देखिए आपसे यहाँ पर आदिकाल की भाषा पूछा है, ये आपका क्वेश्चन पीजीटी परीक्षा 2011 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ब्रजभाषा, डिंगल पिंगल, खड़ी बोली या अवधि। तो क्वेश्चन नंबर उनसठ का जो सही आंसर है वह है आपका उनसठ का विकल्प नंबर एक ब्रजभाषा। ब्रजभाषा आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है ब्रजभाषा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो साठ पूछा गया है, क्या पूछा गया है तो यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर साठ आपका यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर साठ ये रहा। रासो ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए थे? ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। तो जो रासो ग्रंथ थे ये किस भाषा में लिखे गए थे? तो आपके यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? खड़ी बोली, अवधि या ब्रजभाषा या डिंगल पिंगल। तो डिंगल पिंगल आपका यहाँ पर सही आंसर है। डिंगल पिंगल रासो ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए थे? तो ये जो है डिंगल पिंगल भाषा में लिखे गए थे। विकल्प नंबर डी राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका इकसठ पूछा है, इकसठ क्या पूछा है? चारण साहित्य के साहित्य का दूसरा नाम है, दूसरा नाम है ये आपके लिए याद रखना है। चारण साहित्य ये जो है किस साहित्य का दूसरा नाम है? सिद्ध साहित्य का, जैन साहित्य का, नाथ साहित्य का या रासो साहित्य का। क्वेश्चन नंबर इकसठ का सही आंसर बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और इकसठ का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा ये है जो रासो साहित्य है इसका दूसरा नाम था क्या? चारण साहित्य, याद रखना है। चारण साहित्य जो है रासो साहित्य इसका दूसरा नाम है। क्वेश्चन नंबर आपका बासठ यहाँ पर क्या पूछा है? तो क्वेश्चन नंबर बासठ आपका ये रहा, यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बासठ। देखिए निम्नलिखित में से कौन चौरासी सिद्धों में नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो नहीं मैं आपके लिए बताना है, तो बताइए क्वेश्चन नंबर बासठ का राइट आंसर। तो यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है अपने जो पिछली परीक्षा में पूछे गए हैं, और यहाँ पर आपका जो सही आंसर है कि चौरासी सिद्धों में नहीं है तो वह नहीं है कौन? सारंगधर। कौन नहीं है? सारंगधर, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। सारंगधर आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देख लेते हैं क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर तिरसठ, तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर तिरसठ। देखिए आदिकाल में किस प्रकार का साहित्य लिखा जा रहा था? तो आदिकाल में जो साहित्य लिखा जा रहा था ये किस प्रकार का साहित्य लिखा जा रहा था ये आपके लिए बताना है। तिरसठवां क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, और इसका जो सही आंसर होगा वह क्या होगा? आदिकाल में किस प्रकार का साहित्य लिखा जा रहा था? तो आपका सही आंसर है क्या है? राइट आंसर है जनजीवन से हटकर रहे राजाओं की वीरता का अतिरंजित वर्णन किया जा रहा था। आदिकालीन, आदिकाल का जो साहित्य था इसमें आदिकाल साहित्य में ये लिखा जा रहा था, जनजीवन से हटकर राजाओं की वीरता का इसमें वर्णन किया जा रहा था। क्वेश्चन नंबर आपका चौंसठ क्या पूछा गया है, तो यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौंसठ। देखिए ये है आपका कि वीरगाथा कालीन रासो काव्य में निम्नलिखित में से किस विषय का वर्णन नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपका किस विषय का वर्णन नहीं है, तो आश्रयदाता का अतिरंजनापूर्ण वर्णन, इतिहास और कल्पना का सम्मिश्रण, कृष्ण लीला का प्रतिपादन या युद्धों युद्धों का सजीव और गत्यात्मक वर्णन। तो किस विषय का वर्णन नहीं है वीरगाथा कालीन रासो काव्यों में? तो कृष्ण लीलाओं का प्रतिपादन इसमें जो है नहीं है। तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका पैंसठ यहाँ पर पूछा गया है कि हिंदी साहित्य के 700 से 1400 ईस्वी के कालखंड को ग्रियर्सन ने क्या नाम दिया है? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है आपसे यहाँ पर, तो बताइए क्या है इसका सही आंसर। तो हिंदी साहित्य का जो 700 से 1400 ईस्वी के कालखंड को ग्रियर्सन, जॉर्ज ग्रियर्सन है, इन्होंने नाम दिया संधिकाल, चारण काल, प्रारंभिक काल या अपभ्रंश काल। तो ये आपका जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा में 2012 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। राइट आंसर है विकल्प नंबर सी चारण काल। चारण काल आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। चारण काल जिन्होंने बताया है सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका छियासठ क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर छियासठ है, बीसलदेव रासो ने किस शैली का प्रयोग किया है? श्रृंगारिक, गेय, आख्यान या प्रबंध। तो बीसलदेव रासो में किस शैली का इसमें प्रयोग किया गया है बीसलदेव रासो में? क्वेश्चन नंबर छियासठ है और छियासठ का सही आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह क्या होगा? तो राइट आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि गेय। बीसलदेव रासो में किस शैली का प्रयोग किया गया है? गेय शैली का प्रयोग किया गया है। तो विकल्प नंबर सी राइट आंसर आपका यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर जो सड़सठवां क्वेश्चन पूछा गया है, क्या पूछा गया है तो यहाँ पर देख लेते हैं। बीसलदेव रासो की रचयिता कौन है? ये आपका बहुत ही सरल क्वेश्चन है। चंदवरदाई है, नरपति नाल्य है, जगनिक हैं या स्वयंभू हैं। बीसलदेव रासो के रचयिता पूछा है आपसे, तो सड़सठ का आपका जो सही आंसर है बताइए क्या है इसका राइट आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन और इसका सही आंसर है आपका नरपति नाल्य, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। नरपति नाल्य जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बीसलदेव रासो के रचयिता कौन है? तो नरपति नाल्य आपका यहाँ पर ये क्वेश्चन भी डबल हो गया। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उनहत्तर देख लेते हैं। निम्नलिखित रासो ग्रंथों में कौन सा काव्य एक प्रेम काव्य या श्रृंगार काव्य है? कौन सा वह काव्य है जो एक प्रेम काव्य है या श्रृंगार काव्य है? तो बीसलदेव रासो, पृथ्वीराज रासो, परमाल रासो या जय मयंक जसचंद्रिका। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर का सही आंसर आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर का राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो उनहत्तर का एक राइट आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि बीसलदेव रासो। बीसलदेव रासो आपका राइट आंसर है। यहाँ पर पूछा है कि निम्नलिखित रासो ग्रंथों में से कौन सा काव्य एक प्रेम काव्य या श्रृंगार काव्य है? तो बीसलदेव रासो विकल्प नंबर एक राइट आंसर। 2009 में एक क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर आपका सत्तर पूछा है, निम्नलिखित में से किस रासो काव्य का मूल वर्ण विषय वीर रस न होकर श्रृंगार रस है, ये आपके लिए बताना है यहाँ पर। तो क्वेश्चन नंबर सत्तर है, निम्नलिखित में से किस रासो काव्य का मूल वर्ण विषय वीर रस न होकर श्रृंगार रस है? तो आपका यहाँ पर खुमाण रासो या बीसलदेव रासो, पृथ्वीराज रासो या परमाल रासो। तो सत्तर का आपका जो सही आंसर है, सत्तर का राइट आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर सी बीसलदेव रासो। बीसलदेव रासो आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर यहाँ पर है। तो इस प्रकार अपनी यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए हिंदी साहित्य के। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और इसी तरह के बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।